नमस्कार, मैं सरोज व्यास आपसे चर्चा कर रही थी निर्देशन और परामर्श पर। निर्देशन और परामर्श की आवश्यकता क्यों है, किस स्तर पर है और किस तरह से इन आवश्यकताओं को पूरा किया जा सकता है। इससे पूर्व के व्याख्यान में हमने ये भी चर्चा करी कि भारत में निर्देशन और परामर्श से जुड़ी हुई समस्याएं कौन-कौन सी हैं और वो जो समस्याएं हैं उनके लिए स्वतंत्रता के बाद हमारे जो कमीशन हुए हैं शिक्षा से जुड़े हुए, जैसे कि मुदालियर आयोग 1953 और कोठारी कमीशन 1964 से 1966, इन्होंने भी अपने सुझाव दी और उन्होंने कहा, अपने सुझावों में, अपनी संस्तुति में उन्होंने कहा कि प्राथमिक स्तर, माध्यमिक स्तर और उच्च स्तर पर विद्यालयों में, महाविद्यालय और विश्वविद्यालयों में निर्देशन और परामर्श को आवश्यक कर, अनिवार्य कर दिया जाए, आवश्यक तो है ही, अनिवार्य कर दिया जाए और प्रत्येक संस्थान में निर्देशक अधिकारी की नियुक्ति कर दी जाए और ये उसका दायित्व रहे कि वो अपनी निगरानी में इसे करे। लेकिन फिर भी इतना सब होने के बाद भी हम 2022 21वीं सदी में देख रहे हैं कि आज भी भारत में निर्देशन एवं परामर्श से जुड़ी हुई बहुत सारी समस्याएं हैं और अभी इस व्याख्यान में हम इस पे बात करेंगे। देखिए, निर्देशन और परामर्श से जुड़ी समस्याओं की जब हम चर्चा करते हैं तो सबसे पहले हमारे सामने एक जो बिंदु आता है, एक विचार आता है, एक समस्या हमारे सामने उपस्थित होती है, वो है शिक्षकों पर शिक्षण के अतिरिक्त कार्य भार के कारण लापरवाही पूर्ण व्यवहार। विद्यालयों में क्षमता से अधिक विद्यार्थियों की संख्या तथा संसाधनों का अभाव। भारत में ये बहुत बड़ी समस्या है। विद्यालयों में क्षमता से अधिक विद्यार्थियों की संख्या है और संसाधनों का अभाव भी काफी ज्यादा है, जिससे निर्देशन और परामर्श की समस्या रहती है। इतने बालक है कि अध्यापक अध्यापिकाओं के सामने एक समस्या उपस्थित होती है, एक चुनौती होती है कि वो अपने सभी विद्यार्थियों को व्यक्तिगत रूप से उन पे ध्यान नहीं दे पाते हैं और संसाधनों का भी अभाव है कि साधन नहीं है उनके पास, उनके पास विभिन्न प्रकार के, कभी होता है कि टेस्ट नहीं है, ये सारी चीजें नहीं है, समय का अभाव है, सुविधाओं का अभाव है, फंड का अभाव है, तो वो इसके कारण भी हो रहा।
उचित शैक्षिक एवं व्यावसायिक पाठ्यक्रमों का अभाव, जैसा कि मैंने आपसे पहले ही कहा कि हमारी शिक्षा नीति में बहुत सारे आमूलचूल परिवर्तन हुए हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि शैक्षिक और व्यावसायिक पाठ्यक्रमों को चर्चा हम करते हैं, लेकिन उनको पाठ्यक्रमों में वैकल्पिक विषय के रूप में रखा गया है, अनिवार्य नहीं बनाया गया। यदि मैं उच्च स्तर की बात भी करूं तो भी वहां पे निर्देशन और परामर्श, गाइडेंस एंड काउंसलिंग अनिवार्य विषय नहीं है। वहां पे गाइडेंस एंड काउंसलिंग को वैकल्पिक विषय रखा गया, यानी किसी की इच्छा है तो पढ़ लो, नहीं है तो मत पढ़ो, इसलिए भी एक समस्या है। निर्देशन एवं परामर्श के क्षेत्र में शोध कार्यों की कमी, कोई रिसर्च नहीं होता निर्देशन एवं परामर्श के क्षेत्र में, इसलिए भी समस्या है ये। व्यावसायिक सूचनाओं के संग्रह एवं विश्लेषण के लिए संगठित व्यवस्था का अभाव। व्यावसायिक सूचनाओं, कोई एक ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है जहां पे व्यवसाय में ये समझ लीजिए कि प्रतिदिन यदि हम बात करें तो कोई भी एक व्यवसाय है, शिक्षा ही एक व्यवसाय है, या समझ लीजिए कोई आ, कोई भी रोजगार है किसी भी तरह का, कोई भी IT का रोजगार है, कपड़े का व्या, व्यापारी का है, लकड़ी का है, गत्ते का है, चमड़े का है, पेपर का है, किसी भी लोहे का है, पत्थर का है, ईंट का है, किसी भी चीज का व्यवसाय है, और वो व्यवसाय जो है उसकी जो सूचनाएं हैं और वो सूचनाओं को संग्रह करना और उस पर विश्लेषण करने की कोई एक उचित व्यवस्था नहीं है। शिक्षकों पर शिक्षण के अतिरिक्त कार्य भार के कारण उनका व्यवहार लापरवाहीपूर्ण हो जाता है। विद्यालय में शिक्षक की नियुक्ति विषय अध्यापक के रूप में होती है। जब भी कोई नियुक्त रिक्तियां निकलती है, नियुक्ति के लिए जब साक्षात्कार होते हैं तो क्या होता है, किसी भी उम्मीदवार की शैक्षिक योग्यता और उसका जो रुचि का विषय होता है या जिस विषय में उसकी रुचि होती है या जिसमें वो स्नातक और स्नातकोत्तर होता है, यानी ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट होता है, उसका उसका परीक्षण लिया जाता है और वो अपने विषय का ज्ञाता होता है निश्चित रूप से, तभी वो अध्यापन में आता है। स्वयं के अनुभव और ज्ञान के आधार पर विद्यार्थियों की योग्यता में अधिकतम वृद्धि करने के साथ साथ उसे अन्य दायित्व भी दे दिए जाते हैं, जैसे विद्यालय में विद्यार्थियों का नामांकन शिक्षक करेगा, प्रार्थना सभा का आयोजन शिक्षक करेंगे, कक्षा अनुशासन शिक्षक देखेंगे, कक्षा और विद्यालय प्रबंधन शिक्षक देखेंगे, परीक्षाओं का आयोजन शिक्षक करेंगे, मूल्यांकन का कार्य शिक्षक करेंगे। और इसके साथ साथ इन सब के साथ साथ ये जितने कार्य मैंने कहा ये तो कहीं ना कहीं फिर भी परोक्ष रूप से शिक्षा से जुड़े हुए हैं। इन कार्यों को तो शिक्षक सहज और सहर्ष स्वीकार कर लेते हैं, लेकिन शिक्षण से इतर कार्य यानी शिक्षण से हटकर जो कार्य हैं, जैसे जनगणना में ड्यूटी लगना, चुनावों में ड्यूटी लगना, मिड डे मील वितरण करना, अशैक्षिक कार्यों के कारण वह अपने मुख्य धर्म शिक्षण के साथ न्याय नहीं कर पाता है। और ऐसे में निर्देशन और परामर्शदाता की भूमिका में उसकी रुचि नहीं होना स्वाभाविक है, वो अरुचि होगी वहां पे। हालांकि शैक्षिक नीतियों के अनुसार शिक्षण संस्थाओं में प्रत्येक विद्यार्थी के लिए शैक्षिक, व्यक्तिगत, व्यावसायिक एवं सामंजस्य संबंधी समस्याओं के समाधान हेतु निर्देशन एवं परामर्शदाता की नियुक्ति को सुनिश्चित किया गया है, लेकिन व्यवहारिक रूप में इसकी अनदेखी वर्तमान में भी हो रही है। अध्यापक के पास इतने कार्य हैं, वो अपनी शिक्षा से जुड़े हुए कार्य कर लेगा, प्रार्थना भी करा लेगा, अनुशासन भी देख लेगा, नामांकन भी कर लेगा, परीक्षाओं का आयोजन भी करा लेगा, पढ़ा भी लेगा, सारे काम कर लेगा, लेकिन उसके साथ उसको जनगणना में भी ड्यूटी देनी है, चुनावों में भी ड्यूटी देनी है, मिड डे मील भी बांटना है और बहुत सारे काम है जो उसे दे दिए जाते हैं। ऐसे में वो आप सोच भी नहीं सकते कि ऐसे में वो किसी अपने विद्यार्थियों को व्यक्तिगत रूप से एक एक बालक की रुचि, अभिरुचि और बौद्धिक क्षमता को जांच करके उनको उचित परामर्श दे। और हालांकि शैक्षिक नीतियों की बात करें, सरकार की बात करें, तो अभी यदि मैं आपको बात करूं तो ये हाई कोर्ट के भी ऑर्डर है कि प्रत्येक शिक्षक शिक्षण संस्था में एक काउंसलर या गाय की नियुक्ति होना अनिवार्य है, जिसके नंबर, जिसका ईमेल एड्रेस, जिसके मोबाइल नंबर, जिसके समय किसी भी संस्था की वेबसाइट पे होना अनिवार्य है, ताकि उस विद्यालय, उस महाविद्यालय और उस विश्वविद्यालय, उस शैक्षिक संस्थान में अध्ययन करने वाला जो बालक बालिका या विद्यार्थी हैं, छात्र छात्रा है, उनको व्यक्तिगत, व्यावसायिक, सामाजिक जो उनकी समस्याएं हैं उनका समाधान और परिस्थितियों के साथ सामंजस्य स्थापित करने के लिए वो समय समय पर उनका मार्गदर्शन करे। लेकिन व्यवहारिक रूप में ऐसा नहीं हो पा रहा है, ये भी एक चुनौती है। विद्यालयों में क्षमता से अधिक विद्यार्थियों की संख्या और संसाधनों के अभाव की हमने बात करी और विशेषकर सरकारी विद्यालयों में क्षमता से अधिक विद्यार्थियों का नामांकन हो जाता है। दूसरी ओर शिक्षकों की नियुक्ति आवश्यकता अनुसार नहीं होती है। विभिन्न कारणों से शिक्षक अवकाश पर होते हैं, पद रिक्त रह जाते हैं। ऐसे में विद्यालय में उपस्थित शिक्षकों को अपने सामर्थ्य और क्षमता से अधिक शैक्षिक तथा अशैक्षिक कार्य करने पड़ते हैं।
उसकी प्रथम प्राथमिकता पाठ्यक्रम को समय से पूरा करना होता है। और ऐसे में जब वो केवल पाठ्यक्रम ही उसका क्राइटेरिया होता है कि जो निर्धारित पाठ्यक्रम दिया गया है विभिन्न स्तरों के अनुसार उसे पूरा करेगा तभी तो परीक्षा होगी, तो उसकी प्रथम प्राथमिकता केवल पाठ्यक्रम को पूर्ण करना होता है। तो ऐसे में वो निर्देशन और परामर्श की तरफ ध्यान नहीं देगा। साथ ही विद्यालयों में आवश्यक संसाधनों की कमी भी है, ये एक बहुत बड़ा कारण है। सरकारी शैक्षिक संस्थानों में सब कुछ एक निर्धारित ढर्रे पर चलता है। कर्मचारी यदि संवेदनशील नहीं है तो आवश्यक सामग्री कई कई महीनों तक विलंब से आना स्वाभाविक है। कार्य की अधिकता, प्रोत्साहन का अभाव, संसाधनों की कमी के कारण धीरे-धीरे उत्साह और अतिरिक्त प्रयासों में कमी आना भी स्वाभाविक है। देखिए, कहना बहुत आसान है कि अध्यापक ने ये नहीं किया, अध्यापक को गाइडेंस देना चाहिए, अध्यापक को परामर्श देना चाहिए, लेकिन आप जब तक उस परिस्थिति में नहीं हैं, यदि किसी भी समस्या को, समस्या को उजागर करना ही केवल किसी का उद्देश्य नहीं होना चाहिए, उस समस्या के पीछे कारण कौन से हैं और उसका समाधान कौन से हैं, ये दोनों देखना होगा। तो निर्देशन के लिए समय और शांतिपूर्ण एकांत स्थान तथा परामर्श के लिए प्रशिक्षण एवं परीक्षणों की आवश्यकता होती है। जो अध्यापक हैं विद्यालयों में, उनको परामर्श के लिए किसी प्रकार का कोई इन सर्विस ट्रेनिंग नहीं दिलवाई जाती है, उनको कोई प्रशिक्षण नहीं दिलवाया जाता है। विद्यालयों में परीक्षण नहीं होते हैं, जो मानकीकृत परीक्षण है वो नहीं है कि अध्यापक जैसे तैसे करके समय निकाल के शांतिपूर्ण वातावरण में अपने विद्यार्थियों पे कोई परीक्षण कर सके, वो देख सके कि अमुक बालक की बुद्धि लब्धि कितनी है, अमुक बालक की रुचि किसमें है। इसके लिए बाकायदा शिक्षाविदों के द्वारा, मनोवैज्ञानिकों के द्वारा परीक्षण तैयार करे गए हैं और मानकीकृत परीक्षण है, लेकिन विद्यालयों में वो नहीं होते हैं, उपलब्ध नहीं होते हैं। विद्यालयों में, महाविद्यालयों में और बहुत सारी जगह विश्वविद्यालयों में भी उन परीक्षणों के, के नहीं होने से भी शिक्षक कुछ नहीं कर पाते हैं। उचित शैक्षिक एवं व्यावसायिक पाठ्यक्रमों का अभाव। भारत में पाठ्यक्रमों का निर्माण एवं नीतियों का निर्माण निसंदेह अनुभवी वरिष्ठ विषय के विशेषज्ञ शिक्षाविदों द्वारा किया जाता है, लेकिन इसके उपरांत भी शिक्षा की गुणवत्ता एवं शिक्षित युवाओं की योग्यता पर प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। यदि ऐसा नहीं होता तो शायद भारत शिक्षित बेरोजगार की समस्या से ग्रसित नहीं होता और उच्च उपाधि धारक युवा कुंठित भी नहीं होते। समस्याओं को समझने की नितांत आवश्यकता है, क्योंकि हमारा जो पाठ्यक्रम है उसमें कहीं ना कहीं निर्देशन और परामर्श सम्मिलित नहीं है। जैसा कि मैंने कहा, वैकल्पिक है और जब तक विद्यार्थी इसकी आवश्यकता को, अनिवार्यता को महसूस करेगा, तब तक समय निकल जाएगा। 21वीं सदी वैश्वीकरण के युग, विज्ञान एवं तकनीकी के समय में आवश्यकताएं पूरी तरह से बदल गई है। ऐसे में पुस्तकों में उपलब्ध शिक्षण सामग्री का व्यवहारिक जीवन और वास्तविक परिस्थितियों से तारतम्य नहीं है। ये चीज हमें बहुत समझने की आवश्यकता है कि पुस्तकों में जो उपलब्ध शिक्षण सामग्री है और व्यवहारिक जीवन में वास्तविक परिस्थितियों में जो होना चाहिए उसमें कहीं भी बहुत बहुत ऐसा मानता है। कहने को शिक्षा का व्यवसायीकरण हो गया है, लेकिन कक्षा कक्षों में सैद्धांतिक ज्ञान दिया जाता है। जब तक व्यावसायिक पाठ्यक्रमों की अधिकतम प्रयोगता प्रयोगात्मक नहीं बनाया जाएगा, तब तक समस्या का समाधान अंगूर खट्टे हैं वाली कहावत को चरितार्थ करता रहेगा। क्योंकि आप जो व्यावसायिक, हमने कहा कि शिक्षा का व्यवसायीकरण हो गया है, निश्चित रूप से हो गया है। हमारे सारे प्रोफेशनल कोर्सेज, हम एक एक सेंटेंस हमने प्रोफेशनल कोर्सेज है, व्यावसायिक पाठ्यक्रम में हमने दाखिला ले लिया, लेकिन व्यवसाय को करने के लिए केवल किताबी ज्ञान नहीं चाहिए, उसे प्रयोग में, यानी वो कार्य कैसा होता है उसके लिए प्रयोगशाला चाहिए, उद्योगों में चाहिए। तो हमें अपने पाठ्यक्रम को करना केवल सैद्धांतिक पे नहीं, व्यावसायिक यदि पाठ्यक्रम है, व्यवसाय के उन्मुख यदि पाठ्यक्रम है, तो उनको बंद कमरों में केवल व्याख्यान के द्वारा उस ज्ञान के अर्जन से दक्षता नहीं आएगी, कुशलता नहीं आएगी, कौशल का विकास नहीं होगा। उसके लिए जिस भी व्यवसाय में विद्यार्थी ने नामांकन कराया है, उस व्यवसाय का जहां क्षेत्र है, कार्यस्थल है, या वैसी ही एक प्रयोगशाला है, वहां अधिकतम प्रयोग कराया जाना चाहिए। निर्देशन एवं परामर्श के क्षेत्र में शोध कार्यों की भी कमी है। दुर्भाग्यपूर्ण है कि निर्देशन एवं परामर्श जैसे महत्वपूर्ण विषय पर शोध एवं अनुसंधान नगण्य है। अभिभावकों, परिजनों एवं शिक्षकों के द्वारा दिया गया निर्देशन एवं परामर्श केवल उनके अनुभव, रुचि, क्षमता तथा पसंद नापसंद पर आधारित होता है। देखिए, एक बात हम सबको समझनी होगी, अधिगमकर्ता को भी समझनी होगी और जो ज्ञानार्पण कर रहा है, ज्ञान का अर्पण कर रहा है, उसे भी समझनी होगी, हमारे शिक्षाविदों को भी समझनी होगी, हमारी सरकार को भी समझनी होगी, सबको हमें समझनी होगी कि हम कहते हैं कि परिवार से, मित्रों के द्वारा, शिक्षक के द्वारा, रिश्तेदारों के द्वारा आपको परामर्श मिल रहा है, निसंदेह मिल रहा है, लेकिन उस परामर्श में या उस निर्देशन में, चाहे वो अभिभावक है, परिजन है या शिक्षक है, देने वाले का अनुभव, यानी उसका अनुभव कैसा रहा, उसकी रुचि है या नहीं है, उसकी क्षमता है या नहीं है, उसको पसंद है या नहीं है, वो भी समाहित होगा। मान लीजिए किसी माता पिता को कोई क्षेत्र, किसी माता पिता को कोई क्षेत्र पसंद नहीं है, तो वो अपने बालक को उस क्षेत्र में जाने को कभी नहीं कहेंगे। समझ लीजिए कि माता पिता को कोई क्षेत्र बहुत पसंद है तो वो चाहेंगे कि उसका बालक उसी क्षेत्र में जाए। अध्यापक को मान लीजिए कि अध्यापक की योग्यता किसी अमुक क्षेत्र में नहीं है, तो वो नहीं कहेगा, अपने बालक को भी नहीं कहेगा, अपने शिक्षार्थी को भी नहीं कहेगा। तो इसमें दुर्भाग्य है कि हम कोई निर्देशन एवं परामर्श के लिए कोई शोध रख ही नहीं रहे हैं, अनुसंधान कर ही नहीं रहे हैं। अधिकांशतः निर्देशन और परामर्शदाता, निर्देशन और परामर्श प्रार्थी की बौद्धिक क्षमता, योग्यता, रुचि, अभिरुचि तथा शारीरिक, मानसिक, पारिवारिक, सामाजिक और आर्थिक परिस्थितियों को अनदेखा कर देते हैं। कौन से निर्देशन और परामर्शदाता? जो प्रशिक्षित नहीं है, जो प्रोफेशनल नहीं है, जैसे हम व्यवसायीकरण की बात कर रहे हैं, जो प्रोफेशनल नहीं है, जो प्रशिक्षित नहीं है, वो क्या करेंगे? वो नहीं देखते हैं कि जो पर, जिसको वो परामर्श दे रहे हैं उसकी बौद्धिक क्षमता कितनी है, उसकी योग्यता क्या है, उसकी रुचि है या नहीं है, उसकी अभिरुचि है या नहीं है, वो शारीरिक मानसिक रूप से सक्षम है या नहीं है उस कार्य के लिए, उस व्यवसाय के लिए, उस कौशल में जाने के लिए, उस उस स्ट्रीम को आ, पढ़ने के लिए, उसकी पारिवारिक पृष्ठभूमि कैसी है, सामाजिक और आर्थिक परिस्थितियां कैसी, इन सबको अनदेखा कर दिया जाता है अभिभावकों के द्वारा भी, शिक्षकों के द्वारा भी, मित्रों के द्वारा भी और परिजनों के और रिश्तेदारों के द्वारा भी। व्यावसायिक सूचनाओं के संग्रहण एवं विश्लेषण के लिए भी संगठित व्यवस्था का अभाव है। जैसे शोध नहीं होता वैसे संग्रह भी नहीं है व्यावसायिक सूचनाओं का और उसका विश्लेषण के लिए भी। भारत में शैक्षिक संस्थाओं एवं औद्योगिक क्षेत्रों के मध्य की स्थिति के विषय में यह कहना गलत नहीं होगा कि अपनी अपनी ढपली अपना अपना राग।
कहावत को चरितार्थ होते देखा जा सकता है, क्योंकि पाठ्यक्रम में सम्मिलित शिक्षण सामग्री और व्यवसाय की व्यवहारिक आवश्यकताएं तथा उसके लिए आवश्यक कौशलों में असमानता बहुत बड़ी समस्या है। सूचनाओं का संग्रहण नहीं है, विश्लेषण की व्यवस्था नहीं है। अब देखिए आप, मान लीजिए कि कोई कोई बालक है, वो बीसीए कर रहा है, IT में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में वो अपनी ग्रेजुएशन कर रहा है। आप उसे IT की जितनी कंपनियां हैं वहां उसकी उ, उसे वहां प्रैक्टिकल के लिए, प्रयोगात्मक के लिए, मान लीजिए किसी ने बीबीए किया और वो बैंक में जाना चाहता है, वहां उसको पता ही नहीं है, कोई उसके पास में सूचना ही नहीं है, वहां उसको पता ही नहीं है कि वहां का सिस्टम क्या है। मान लीजिए कि किसी ने पैरामेडिकल में किया है कार्य, उसको कोई जानकारी नहीं है पैरामेडिकल में। यदि पैरामेडिकल जैसे कोर्स में आपने केवल उसको थ्योरी पढ़ा दी, केवल सैद्धांतिक चीज पढ़ा दी, वो कैसे टेस्ट करेगा, कैसे विभिन्न प्रकार के टेस्ट करेगा, ब्लड सैंपल लेना है, ईसीजी करना है, बाकी सारी चीजें हैं, कैसे करेगा वो? क्योंकि आपस में कोई, आपस में किसी के साथ में भी कोई संबंध नहीं है, सब अपना अपना कर रहे हैं। होना ये चाहिए कि यदि हम व्यवसायोन्मुख पाठ्यक्रम की बात कर रहे हैं, यदि हम प्रोफेशनल कोर्सेज की बात कर रहे हैं, तो जो जो, जो भी प्रोफेशनल कोर्स हम करा रहे हैं उस प्रोफेशन से संबंधित उद्योगों, संस्थाओं, हॉस्पिटलों, स्कूलों, कॉलेजों, विद्यालयों, महाविद्यालयों, विश्वविद्यालयों के साथ में उस शैक्षिक संस्था का एक कोलैबोरेशन होना चाहिए। और वहां आपस में भाई थ्योरी हम पढ़ाएंगे और प्रैक्टिकल आप कराएंगे, आपके यहाँ होगा, या आपके प्रशिक्षित जो लोग हैं वो आकर के आपकी संस्था में उनको प्रैक्टिकल कराएंगे, प्रयोगात्मक कार्य कराएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है। इसलिए <laughs> ये मैंने कहा कि अपनी अपनी ढपली और अपना अपना राग। हमने चर्चा की कि निर्देशन एवं परामर्श के क्षेत्र में विद्यमान विभिन्न समस्याओं के कारण युवाओं में निहित योग्यताओं तथा क्षमताओं का उचित उपयोग नहीं होता है। लेकिन हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि आवश्यकता आविष्कार की जननी है, जो मैं आपको बार-बार कह रही हूँ, जहां चाहा वहां रहा। निर्देशन एवं परामर्श सेवाओं में सुधार एवं संशोधन के लिए अनेक कदम उठाए जा सकते हैं। कुछ महत्वपूर्ण उपायों और प्रयासों पर हम चर्चा कर लेते हैं। निर्देशन एवं परामर्श में सुधार हेतु सुझाव एवं उपाय क्या-क्या हो सकते हैं। निर्देशन एवं परामर्श के प्रति जागरूकता उत्पन्न करनी होगी।
शैक्षिक एवं व्यावसायिक मार्गदर्शन को अनिवार्य करना होगा। शैक्षिक पाठ्यक्रम में निर्देशन एवं परामर्श को स्थान देना होगा। शिक्षकों को निर्देशन एवं परामर्श का प्रशिक्षण देना होगा। शिक्षा एवं व्यवसाय के मध्य सामंजस्य स्थापित करना होगा। शिक्षण संस्थाओं में निर्देशन एवं परामर्श के लिए संसाधन उपलब्ध करवाना तथा नियमित सत्रों को सुनिश्चित करना होगा। तो ये कुछ सुझाव जैसे मैं कह रही हूँ, निर्देशन और परामर्श के प्रति जागरूकता, यानी हमें अभिभावकों को जागरूक करना होगा कि आपके बच्चे के लिए, आपके बालक और बालिका के लिए गाइडेंस एंड काउंसलिंग अनिवार्य है। पहली बात जागरूकता करना और उस बालक को भी। फिर क्या होगा, शैक्षिक और व्यावसायिक मार्गदर्शन को विद्यालयों में अनिवार्य कर दिया जाएगा कि गाइडेंस एंड काउंसलिंग जो है वो अनिवार्य है। लेकिन अनिवार्य कैसे होगा? जब इसको हम पाठ्यक्रम में स्थान देंगे। पाठ्यक्रम में स्थान देंगे तो स्वतः ही अनिवार्य हो जाएगा। उसके बाद में उन विद्यालयों में, महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों में जो शिक्षक अध्यापन का कार्य करा रहे हैं उन्हें प्रशिक्षण देना होगा। और उसके बाद शिक्षा और व्यवसाय के मध्य सामंजस्य स्थापित करना, जैसे मैंने आपको बताया विभिन्न जो उद्योग हैं, जैसे मान लीजिए कोई पैरामेडिकल का कोर्स कर रहा है तो हॉस्पिटलों के साथ में, नर्सिंग होम के साथ, कोई यदि बीएड कर रहा है, डीएलएड कर रहा है, बीटीसी कर रहा है तो विद्यालयों, महाविद्यालयों, विश्वविद्यालयों के साथ, मान लीजिए कि कोई बीसीए कर रहा है तो IT कंपनियों के साथ, कोई बीबीए कर रहा है तो बैंकों के साथ, अनेक उद्योगों के साथ, कोई बीजीएमसी कर रहा है तो हमारे विभिन्न जो न्यूज़ चैनल है उनके साथ में, मान लीजिए कोई लॉ कर रहा है तो हमारे विभिन्न कोर्ट हैं उनके साथ में। तो इस तरह से हमें करना होगा। और शिक्षण संस्थानों में निर्देशन एवं परामर्श के लिए संसाधन भी उपलब्ध कराने होंगे। संसाधन मतलब जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक शांत वातावरण हो, एक ऑफिस हो, एक काउंसलर हो वहाँ पर जो स्थायी जिसकी नियुक्ति हो और उसके मोबाइल नंबर, उसका ईमेल एड्रेस, उसके टाइमिंग्स सब उपलब्ध हो वेबसाइट पे, ताकि छात्र छात्राएं, विद्यार्थी उसको अप्रोच कर सके, अभिभावक भी अप्रोच कर सके और नियमित सत्रों को सुनिश्चित करना होगा। तो यदि हम इस प्रकार से ये प्रयास करेंगे, यदि हम इस तरह के सुझाव और उपायों का प्रयास करेंगे और हमारे जो हाई कोर्ट के जो ऑर्डर हैं कि प्रत्येक विद्यालय, महाविद्यालय और विश्वविद्यालय में गाइड ये काउंसलर आपका होना चाहिए, वो यदि हम उसको सुनिश्चित कर देंगे तो निश्चित रूप से ये जो निर्देशन और परामर्श के कारण जो हम शिक्षित बेरोजगारी से जूझ रहे हैं, इससे मुक्ति मिल जाएगी, बहुत हद तक मुक्ति मिल जाएगी। और इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।